साइन होस्पीटल चुन्नी चातापूर वाड नमबर एक सुपॉल मुबाइल नमबर 7061-509641 नमस्कार आप देख रहें MK News रेडिया खबर रोतास से रोतास जी ने के सासा राम में 62 लाक रुपय गमन करने का मामला सामने आया है आपको बता दे कि सासा राम नगर परिशत की मुख्य पारसत कंचन देवी को आज नगर थाना की पुलिस ने गिरफतार कर लिया उन पर नगर परिशत की आठ योजनाओं का बिना क्रिया वन्यन कराए 62 लाक रुपया गबन कर लेने का मुकदमा दर्च कराए गया था इस समन में रोतास S.P. 80 भारती ने बताया कि मुख्य पार्षत कंचन देवी पिछले कई महीने से फरार चल रही थी बिना काम कराए कई योजनाओं में पैसे निकाल लिये गए थे पुलिस को गुप सूशना मिली थी कि नगर थाना के बेदा के पास एक मकान में मुख्य पार्षत कंचन देवी छुपी हुई है इसी सूशना के बाद पुलिस ने महिला पुलिस बल के साथ छापा मारी की और मुख्य पार्षत कंचन देवी को गिरफतार कर लिया उनकी गिरफ्तारी से गवन करने वालों में हड़कम बचा हुआ है MK News इंडिया के लिए रोता से मनुज कुमार सिंग की रिपोर्ट नगर परिशद साचाराम चेत्र में विभिन वाडो में बिना कारे कराये ही पैसे की निकासी करने के संबंद में दे और इस संबंद में कुल मिला करके लगवग 62 लाग का जो एक साथ योजनाओं में कुल और तालीस लाग बत्तिस अजार और एक योजनाओं में कुल साथ लाग 23 जार और तथा आने योजनाओं में भी गवन की बात अनसंदान में आई है इस मामले में मुख्य पारशद सही नगर परिशद के कुछ पधादिकारी तथा कुछ अभियंता शामिल है और इसी क्रम में आज यह सूचना मिली कि इन तीनों कांडों में एक नामजद अभियुक्त जो की मुख्य पारशद कंचन देवी हैं वो सासाराम में वेदा नहर के पास एक मकान में छिपी हुई है इस सूचना के सत्यापन तता अवर्शक कारवाई के लिए सचो सासाराम टाउन थाना एवं अन्य पुलिस पधादिकारी और बल को भेजा गया जिनके दोरा वहाँ पे जो मुख्य पारशद श्रीमती कंचन देवी उनको गिरफ़तार किया गया है तता इस मामले में सामिल अन्य जो अभियुक्त है उनकी गिरफ़तारी के लिए छापे मारी जानी है जल्दी उनको गिरफ़तार किया गया साइं होस्पीटल चुन्नी चातापूर वाड नमबर एक सुपॉल मोबाइल नमबर 7061-509641 और 7042-806778 हमारे हाँ पित्त की थैली की पत्थरी अपेंडिक्स का उपरिशन, हर्निया और डागनोस्टिक यानि दूरबीन द्वारा पेट की जाच वो लेपरस्कोपी उपरिशन के अलावे यूटरस रिमोबल, बच्चे दानी का उपरिशन, गुर्दे की पत्थरी का उपरिशन और प्रोस्टिट सरजरी के अलावे पाइल्स यानि बवसीर का उपरिशन भी होता है हमारे हाँ स्त्री रोग एवं बाल रोग, हड़ी रोग एवं जोड रोग, जनरल रोग, पेट रोग विशिशग द्वारा इलाज किया जाता है